आज हम करेंगे गणक यंत्र आधारित बोधना विधि से क्या अभिप्राय है और उसका हिंदी शिक्षण में क्या उपयोग है। इस टॉपिक से पेपर्स में भी प्रश्न पूछे गए हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। गणक यंत्र आधारित बोधना विधि का अर्थ। एक, परिभाषा। अर्थ, गणक यंत्र आधारित बोधना विधि, जिसे कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शन CAI भी कहा जाता है, एक शिक्षण तकनीक है जिसमें शिक्षार्थियों को कंप्यूटर के माध्यम से निर्देश और अभ्यास प्रदान किए जाते हैं। उदाहरण, भाषा शिक्षण में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का उपयोग जो व्याकरण, शब्दावली और भाषा कौशल के अभ्यास के लिए डिज़ाइन किया गया हो। दो, मुख्य तत्व। अर्थ, इस विधि में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम शामिल होते हैं जो शिक्षार्थियों को इंटरैक्टिव तरीके से सीखने का अवसर प्रदान करते हैं। उदाहरण, मल्टीमीडिया प्रस्तुति, वीडियो, ऑडियो क्लिप्स और एनिमेशन का उपयोग। तीन, लचीला और अनुकूलित सीखना। अर्थ, गणक यंत्र आधारित बोधना विधि शिक्षार्थियों को अपनी गति से सीखने की अनुमति देती है और विभिन्न स्तरों पर अध्ययन सामग्री की पेशकश करती है। उदाहरण, छात्रों के प्रदर्शन के आधार पर अभ्यास का स्तर कठिन या सरल किया जा सकता है। चार, फीडबैक और मूल्यांकन। अर्थ, इस विधि में तत्काल फीडबैक और मूल्यांकन संभव है, जिससे छात्रों को उनकी गलतियों को सुधारने का मौका मिलता है। उदाहरण, टेस्ट या क्विज के बाद सॉफ्टवेयर द्वारा दिए गए उत्तरों की त्वरित समीक्षा। पाँच, व्यक्तिगत सीखने का अनुभव। अर्थ, यह विधि प्रत्येक छात्र के लिए व्यक्तिगत सीखने का अनुभव प्रदान करती है, जो उनकी आवश्यकताओं और क्षमताओं के अनुसार अनुकूलित हो सकती है। उदाहरण, छात्रों को अपने चुने गए विषयों पर अधिक ध्यान केंद्रित करने की अनुमति मिलती है। हिंदी शिक्षण में गणक यंत्र आधारित बोधना विधि के उपयोग। एक, व्याकरण और भाषा संरचना की शिक्षा। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हिंदी व्याकरण के विभिन्न पहलुओं जैसे संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण और वाक्य संरचना की शिक्षा में मदद करते हैं। उदाहरण, इंटरैक्टिव व्याकरण अभ्यास सॉफ्टवेयर जो छात्रों को नियमों का अभ्यास कराता है। दो, शब्दावली विकास। छात्रों को नए शब्द सीखने और उनके अर्थ समझने में मदद करता है। उदाहरण, फ्लैश कार्ड और शब्द खोज पहेलियां जो छात्रों को शब्दार्थ का अभ्यास कराती हैं। तीन, श्रवण और उच्चारण कौशल। ऑडियो क्लिप्स के माध्यम से श्रवण और उच्चारण सुधारने में सहायक होता है। उदाहरण, उच्चारण सुधारने के लिए ऑडियो फीडबैक। चार, पठन कौशल। डिजिटल पुस्तकें और पाठ्य सामग्री छात्रों के पठन कौशल को बढ़ाने में सहायक होती हैं। उदाहरण, ई बुक्स और ऑनलाइन कहानियां जिनके साथ क्विज और प्रश्न शामिल होते हैं। पाँच, लेखन कौशल। लेखन कार्यों में सुधार के लिए कंप्यूटर आधारित लेखन सत्र का उपयोग किया जाता है। उदाहरण, निबंध लेखन और पत्र लेखन अभ्यास सॉफ्टवेयर। छह, मल्टीमीडिया शिक्षण। वीडियो, एनिमेशन और चित्रों के माध्यम से साहित्यिक और सांस्कृतिक विषयों की शिक्षा।
उदाहरण, हिंदी साहित्य पर आधारित एनिमेटेड वीडियो। सात, स्वतंत्र सीखने का अवसर। छात्र अपनी गति और समय के अनुसार अध्ययन सामग्री को एक्सेस कर सकते हैं। उदाहरण, ऑनलाइन कोर्स और स्वाध्याय सामग्री। आठ, फीडबैक और मूल्यांकन। तुरंत फीडबैक और मूल्यांकन से छात्र अपनी त्रुटियों को तुरंत सुधार सकते हैं। उदाहरण, टेस्ट या क्विज के बाद सॉफ्टवेयर द्वारा दिए गए सही उत्तर और समझाया। नौ, संज्ञानात्मक विकास। गेम आधारित लर्निंग और पजल्स छात्रों के संज्ञानात्मक विकास में सहायक होते हैं। उदाहरण, शैक्षिकी खेल जो भाषा और तर्कशक्ति में सुधार करते हैं। दस, पुनरावृत्ति की सुविधा। छात्र अपनी सुविधा के अनुसार सामग्री को बार बार देख और अभ्यास कर सकते हैं। उदाहरण, व्याकरण और शब्दावली पर आधारित वीडियो लेक्चर की पुनरावृत्ति। ग्यारह, संवाद कौशल का विकास। इंटरैक्टिव सत्र और रोल प्ले एक्टिविटीज छात्रों के संवाद कौशल को सुधारने में सहायक होते हैं। उदाहरण, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भाषण और संवाद अभ्यास। बारह, अध्ययन सामग्री की उपलब्धता। विस्तृत अध्ययन सामग्री तक आसान पहुंच, जिसमें पाठ्य पुस्तकें, शोधपत्र और लेख शामिल हैं। उदाहरण, ऑनलाइन लाइब्रेरी और शैक्षिकी वेबसाइटें। तेरह, भाषाई विविधता का ज्ञान। हिंदी की विभिन्न बोलियों और भाषाई रूपों के ज्ञान का विस्तार। उदाहरण, क्षेत्रीय साहित्य और बोलियों पर आधारित पाठ्यक्रम। चौदह, रचनात्मकता और नवाचार। रचनात्मक लेखन, कविता और नाटक लेखन में छात्रों को प्रोत्साहित करता है। उदाहरण, साहित्यिक कार्यक्रम और ऑनलाइन प्रतियोगिताएं। पंद्रह, तकनीकी साक्षरता का विकास। छात्रों को तकनीकी उपकरणों और सॉफ्टवेयर का उपयोग करने की जानकारी और अनुभव प्राप्त होता है। उदाहरण, शिक्षा और शोध के लिए इंटरनेट और सॉफ्टवेयर का उपयोग। Thank you, like, comment and subscribe Pulse YouTube channel.